Welcome back in this video. तीसरे चरण की नियुक्ति में बढ़ेंगे अध्यापकों के पद। पहले और दूसरे चरण के रिक्त पदों को शामिल करने से बढ़ेंगी रिक्तियां। जी हाँ दोस्तों, एक big update के साथ मैं उपस्थित हूँ। क्या है अपडेट, आइए देखते हैं इस वीडियो में। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। राज्य के सरकारी स्कूलों में अध्यापकों एवं प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति जल्द होगी। पहले और दूसरे चरण के अध्यापकों की नियुक्ति में रिक्त रह गए पद भी तीसरे चरण की अध्यापक नियुक्ति में शामिल किए जाएंगे। तीसरे चरण की अध्यापक नियुक्ति में शामिल किए जाएंगे। पहले और दूसरे चरण में रिक्त रह गए पदों को जोड़ते हुए बैकलॉग की गणना कर रोस्टर क्लियरेंस की कार्रवाई अंतिम दौर में है। इसे तीसरे चरण में अध्यापकों की होने वाली नियुक्तियों में आरक्षित कोटे के पद बढ़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, राज्य के सरकारी स्कूलों में अध्यापकों एवं प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति जल्द होने वाली है। पहले और दूसरे चरण के अध्यापकों की नियुक्ति में रिक्त रह गए पद भी तीसरे चरण के अध्यापक नियुक्ति में शामिल किए जाएंगे। पहले और दूसरे चरण में रिक्त रह गए पदों को जोड़ते हुए बैकलॉग की गणना कर रोस्टर क्लियरेंस की कार्रवाई अंतिम दौर में ही है। इसे तीसरे चरण में अध्यापकों की होने वाली नियुक्तियों में आरक्षित कोटि के पद भी बढ़ने वाले हैं। तीसरे चरण की अध्यापकों की नियुक्ति के पहले पदों की संख्या छियासी हजार चार सौ इक्यानवे के लगभग थी। पहले और दूसरे चरण में रिक्त रह गए पदों को जोड़ते हुए बैकलॉग की गणना कर रोस्टर क्लियरेंस की कार्रवाई से पदों की संख्या में इजाफा होगा। कक्षा एवं छठी से आठवीं कक्षा के अध्यापकों की नियुक्ति के लिए रोस्टर क्लियरेंस हेतु प्राथमिक शिक्षा निदेशक मिथिलेश मिश्र द्वारा राज्य के सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों, जी हाँ दोस्तों, जिला शिक्षा पदाधिकारियों को एक अगस्त को ही निर्देश दिए गए थे। निर्देश के मुताबिक तीसरे चरण की अध्यापक नियुक्ति हेतु 50% आरक्षण के अनुरूप नियमानुसार बैकलॉग की गणना करते हुए रोस्टर क्लियरेंस की कार्रवाई की गई थी। इसी प्रकार शिक्षा विभाग के सचिव बैद्यनाथ यादव, जो माध्यमिक शिक्षा निदेशक के भी प्रभार में हैं, ने नौ उन्नीस अगस्त को राज्य के सभी जिलों के जिला शिक्षा अधिकारियों को राज्य में तीसरे चरण की नौवीं व दसवीं एवं ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के अध्यापकों की नियुक्ति के लिए पहले और दूसरे चरण में रिक्त रह गए पदों को जोड़ते हुए बैकलॉग की गणना करते हुए रोस्टर क्लियरेंस का निर्देश दिया था। इसके लिए जिला शिक्षा पदाधिकारियों को दी गई तीन दिनों की मियाद बुधवार को पूरी हो गई है। इससे तीसरे चरण में होने वाली अध्यापकों की नियुक्ति में पदों की संख्या बढ़ जाएगी। पहली से पांचवीं, छठी से आठवीं, नौवीं से दसवीं एवं ग्यारहवीं से बारहवीं कक्षा के अध्यापकों की नियुक्ति के लिए तीसरी अध्यापक नियुक्ति परीक्षा गत पंद्रह मार्च को हुई थी, लेकिन पर्चा लीक तीसरे चरण में होने वाली अध्यापकों की नियुक्ति में पदों की संख्या बढ़ जाएगी। पहली से पांचवीं, छठी से आठवीं, नौवीं से दसवीं एवं ग्यारहवीं बारहवीं कक्षा के अध्यापकों की नियुक्ति के लिए तीसरी अध्यापक नियुक्ति परीक्षा गत पंद्रह मार्च को हुई थी, लेकिन पर्चा लीक होने का मामला उजागर होने के बाद परीक्षा रद्द कर दी गई थी। इसके बाद तीसरे चरण की अध्यापक नियुक्ति पुनर्परीक्षा बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा गत उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस जुलाई दो हज़ार चौबीस को ली जा चुकी है। दूसरी ओर उच्च माध्यमिक विद्यालयों में छह हजार इकसठ प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति के लिए गत अट्ठाईस जून एवं चालीस हजार दो सौ सैंतालीस प्राथमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति के लिए गत उनतीस जून को बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा परीक्षा ली जा चुकी है।
तीसरे चरण की नियुक्ति में बढ़ेंगे अध्यापकों के पद, पहले और दूसरे चरण के रिक्त पदों को शामिल करने से बढ़ेंगी रिक्तियां। विद्यालयों में अध्यापकों एवं प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति जल्द। यह था big update इस वीडियो में। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर देना है, ऑल पर क्लिक कर देना है, ताकि सभी महत्वपूर्ण वीडियोज के अपडेट आप तक सबसे पहले मिल सके। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेंगे। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।